Audio Jungle.
नमस्कार, आप देख रहे हैं BCN NEWS. मैं हूं एकता गहरवार। वैसे तो BCN NEWS साल के 365 दिन वुमेन्स डे सेलिब्रेट करता है। आप सभी जानते हैं कि हमसे महिला सशक्तिकरण की कोई भी खबर कभी नहीं छूटती। चूँकि आज वुमेन्स डे है, इसलिए हमने खास मुलाकात में बुलाया है एनएलपी ट्रेनर, साथ ही साइकोथेरेपिस्ट मैम को, और हम आज बात करेंगे महिला सशक्तिकरण पर। मैम, स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद जी।
मैम, मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि आज की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में महिलाओं ने खुद को स्टेबल कैसे करना चाहिए? साथ ही हम देखते हैं कि हमारे रिश्तों पर भी इनका बुरा असर होता है, तो, तो इस पर आपकी राय क्या है?
अ, ये बहुत अच्छी बात आपने कही है कि हमें अपने आप को स्टेबल कैसे करना चाहिए, बट अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूँगी कि stability is just a myth.
जी।
Stability क्या है? हर किसी की अपनी अलग परिभाषा है स्टेबिलिटी की। कुछ लोगों के लिए फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है, कुछ लोगों के लिए अ, शादी कर लेना, बच्चे हो जाना, बच्चों की एजुकेशन हो जाना, ये स्टेबिलिटी है।
जी। जी।
कुछ लोगों के लिए कि घर में हर कोई अपनी अच्छी हेल्थ में है, ये स्टेबिलिटी है। तो अ, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आखिर हम हमारे जीवन को किस तरह से देखते हैं और हम अपने जीवन के किस एरिया में कहाँ पहुँचना चाहते हैं।
जी।
तो अ, मुझे लगता है कि स्टेबिलिटी तब आएगी जब हम जानें कि हमें क्या करना है और हमें कब पता चलेगा, कि किस समय पता चलेगा कि हम वहाँ पहुँच चुके हैं।
बिल्कुल।
तो अ, मुझे लगता है ये जब हर एक औरत को समझ में आ जाएगा, उस दिन हम स्टेबल हो जाएंगे।
अ, मैम, मेरा अ, सवाल ये है कि आज भी हम लोग देखते हैं कि मेल और वुमेन में कंपेयर किया जाता है। अ, बहुत बार अ, जब वो अपनी एक शुरुआत करती है तो उससे कहा जाता है कि अ, आप लड़की हो तो आपसे हो नहीं पाएगा। तो अ, इस पर आपका क्या कहना है?
मेल फीमेल कंपैरिजन ये नो डाउट बहुत पुराना और आज भी बहुत ही ज्वलंत विषय है। इसे देखने के दो पहलू हैं। एक पहलू ऐसा है कि आप मान लें कि वाकई मेल फीमेल में डिफरेंस है और ये डिफरेंस तो नेचर ने बनाया हुआ है और बचा कुचा जो है हमारी सोसाइटी ने बना दिया है।
बिल्कुल।
तो इसे एक्सेप्ट करें कि कुछ फ़र्क हमेशा रहेगा मेल फीमेल में। अब दूसरा पहलू इस चीज़ को देखने का ऐसा है कि मेल फीमेल बराबर भी है, स्पेशली आजकल का जो प्रोग्रेसिव वर्ल्ड है, हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं, तो यहाँ कंपैरिजन करना सही भी है क्योंकि हम इक्वालिटी डिमांड करते हैं। बट ये कंपैरिजन किस बेसिस पे होती है? तो करियर के क्षेत्र में देख लीजिए, जिस तरह से हम आगे बढ़ रहे हैं तो वहाँ सब चीज़ें परफॉर्मेंस के बेसिस पे होती है।
बिल्कुल।
तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि जब कंपैरिजन हो रही है, we should be happy about it, right? But हमारा स्ट्रगल ये होना चाहिए कि अब हम अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर कैसे करें।
अब परफॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए क्या फैक्टर्स होते हैं कि आप काम कैसे कर रहे हैं, आपका पे स्केल क्या है और उसके लिए मुझे क्या करना चाहिए, इस पे हमारा फोकस होना चाहिए। हम कई बार अटक जाते हैं चीज़ों में और अपने आप को एक्सक्यूज़ेस देते हैं कि घर में लोग खुश नहीं हैं, मुझे टाइम से पहुंचना ज़रूरी है तो मैं ऑफिस से जल्दी निकल जाऊँ, या बाकी कोई कारण दे करके।
बिल्कुल।
आजकल जैसे देखिए एक बहुत ज्वलंत विषय चल रहा है मेंस्ट्रुअल लीव, राइट? तो जहाँ हम इक्वालिटी की बात करते हैं वहाँ हमारा हक है, अगर हम किसी एक परेशानी से जा रहे हैं तो हम छुट्टी ले सकते हैं, लेकिन अगर हमें वो परेशानी नहीं है तो उसका फ़ायदा हमने नहीं उठाना चाहिए। तो कंपैरिजन ना होना भी एक बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि कंपैरिजन नहीं हो सकती है। एट द सेम टाइम अगर आपके परफॉर्मेंस में कंपैरिजन हो रही है तो वो एक बहुत अच्छी बात है। उसे हम कैसे मीट कर सकते हैं ये हम सोचें, क्योंकि जब तक कंपैरिजन नहीं होगी हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे।
अ, लेकिन मैम हम लोग देखते हैं कि मेल वुमेन दोनों बराबर काम कर रहे हैं। अ, जैसे एग्जाम्पल दिया जाए कि मेल को भी और वुमेन को भी दोनों को बराबर का काम दिया है, दोनों ने बराबर किया है, फिर भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ छोटी-छोटी बातों को लेकर महिलाओं को ही डोमिनेट किया जाता है। तो अ, ये सोच कब बदलेगी?
ये सोच कब बदलेगी? अ, मुझे लगता है कि बदलाव शुरू हमसे होता है। तो बस हम अपने आप को बदल लें, लोगों की सोच चाहे बदले ना बदले, क्या फ़र्क पड़ता है। अगर यही चीज़ें चंदा कोचर या इंदिरा नूई सोचते तो शायद वो कुछ कर ही नहीं पाते।
बिल्कुल।
और इसमें सबसे बड़ा कारण यही है कि हम छोटी-छोटी चीज़ों से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। जैसे सोसाइटी में अगर मैं सुबह से शाम तक ऑफिस में रहूँगी तो सोसाइटी बोलेगी कि ये घर का ध्यान नहीं रखती है। अगर मैं, मुझे बच्चा हुआ है, तीन महीने बाद मुझे वापस कंपनी ज्वाइन करनी पड़ती तो लोग बोलेंगे इसे अपने बच्चे की फ़िक्र नहीं है। नो डाउट ये सारी चीज़ें हमें चुभती हैं, लेकिन क्या हमें पता है, क्या हम डिटरमाइंड हैं कि हम जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं?
बिल्कुल।
तो यहाँ हमें चॉइसेस करनी पड़ती हैं कि आखिर हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या है, और अगर हम उस रास्ते पे चल रहे हैं अपने आप को बदल कर, बिना लोग क्या कहेंगे ये परवाह किए हुए, एक सोची समझी दिशा में अगर हम आगे जा रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि हमारे लिए कुछ भी मुश्किल है। तो आई थिंक हमारे माइंड में हमारा रोड मैप क्लियर होना चाहिए, बस फिर चाहे दुनिया बदले चाहे ना बदले, क्या फ़र्क पड़ता है।
बिल्कुल। अ, मैम अभी अभी आपने कहा कि एक वर्किंग वुमन के लिए घर की जिम्मेदारी और ऑफिस की जिम्मेदारी अ, दोनों मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है, तो इस सिचुएशन में हमने अ, महिलाओं ने क्या करना चाहिए?
अ, सबसे अच्छी चीज़ जो कॉर्पोरेट ट्रेनिंग्स में भी होती है, और क्योंकि ये आप वर्क लाइफ बैलेंस की बात कर रहे हैं इसीलिए मैं उस पर ज़ोर देना चाहूँगी कि कॉर्पोरेट्स में भी बताया जाता है कि हर इंसान हर काम नहीं कर सकता है।
बिल्कुल।
You can not please everybody, आप हर किसी को खुश नहीं कर सकते हो, हर काम आप खुद नहीं कर सकते हो।
तो आपको सिर्फ समझना होता है कि कौन से ऐसे काम हैं जो आपने करना ज़रूरी है और आपको उस चीज़ के लिए कितना टाइम डिवोट करना है।
बिल्कुल।
बस ये आप समझ लेंगे तो उस हिसाब से बाकी कामों को आप डेलीगेट कीजिए, आप हेल्प लीजिए, आपकी हाउसमेट्स होती हैं उनकी हेल्प लीजिए।
जी।
और आजकल मुझे लगता है कि कॉन्सेप्ट बहुत चल रहा है न्यूक्लियर फैमिलीज़ का। अगर जेन्युइन रीज़न है कि आपकी फैमिली कहीं सेटल्ड है और आप कहीं रीलोकेट हुए हैं तो आप अलग रह रहे हैं, हम समझ सकते हैं। कई बार ऐसे होता है कि फैमिली में नहीं बन रही है, इसलिए हम सोचते हैं कि हमें टेंशन फ्री एटमॉस्फेयर चाहिए, तो हम अलग हो जाते हैं और अलग रहते हैं, अपने जीवन जीते हैं।
बिल्कुल।
तो ये देखिए, ये हर किसी का इंडिविजुअल डिसीजन है, लेकिन इसका मैं एक इम्पैक्ट आपको बताना चाहती हूँ कि जब फैमिली अराउंड रहती है उसका एक बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम होता है। क्या आपकी वर्क प्लेस पे आप हर किसी से खुश रहते हैं?
बिल्कुल नहीं।
नहीं रहते। तो क्या आप काम छोड़ देते हैं?
जी। नहीं, काम तो करना ही पड़ता है, बिल्कुल नहीं।
क्या आप कंपनी छोड़ देते हैं? नहीं छोड़ते। आप सोचिए, अगर आप एक दस साल पाँच साल वाली जॉब को नहीं छोड़ सकते, उस कंपनी को नहीं छोड़ सकते हैं, तो आप इतनी आसानी से ये डिसीजन कैसे ले सकते हैं कि आप परिवार को छोड़ दें?
परिवार को छोड़ देंगे, सही बात है।
उनको लीजिए, उनको कॉन्फिडेंस में लीजिए, उनके साथ अपने रिश्तों को निभाएं।
जी।
ठीक है, कुछ चीज़ें नहीं समझ में आती है, लेकिन उसको एक्सेप्ट करें। आपका फोकस ये होना चाहिए कि मुझे क्या करना है और किस तरह से करना है।
बिल्कुल। जी।
उसमें उनका सपोर्ट आप जहाँ भी ले सकते हैं आप लीजिए। अपने नेबर्स के साथ अच्छे रिलेशनशिप्स बना के रखिए, तो कभी आपको दिक्कत नहीं जाएगी।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात बताई कि कई बार देखते हैं कि छोटी-छोटी बातों को लेकर घर में कहा-सुनी हो जाती है और फैमिली एकदम सेपरेट हो जाती है। तो मैं दर्शकों से कहना चाहूँगी कि मैम ने बहुत अच्छी अ, बात कही है। अ, साथ ही मैम अ, हम अ, अक्सर देखते हैं कि लड़कियाँ बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहती है अपने करियर को लेकर, तो लड़कियों ने अपना करियर कैसे डिसाइड करना चाहिए?
ये बहुत अच्छा सवाल आपने दोबारा पूछा है और क्योंकि मुझे लगता है इसको मैंने बहुत करीबी से भुगता है <laughs> तो इसका जो भी जवाब आएगा बहुत ही दिल से आएगा।
जी।
सबसे पहले मैं बताऊंगी कि क्या नहीं करना चाहिए।
जी।
जब आपको लोग बोलते हैं कि तुम लड़की हो, तुमने ये नहीं करना चाहिए, तो आपने नहीं सुनना चाहिए। आपके फ्रेंड्स कौन सा करियर ले रहे हैं वही करियर आप लें, इसीलिए आप वो करियर चूज़ करें, ऐसा ना करें। सोसाइटी क्या बोलेगी कि अगर मैंने बेकिंग का कोर्स कर लिया तो सोसाइटी क्या बोलेगी, अरे ये तो केक बनाती है, बस ये तो कुकिंग करती है और अपना, तो आप इस सोसाइटी प्रेशर में भी ना आए।
जी। जी।
लेकिन आप इसके अलावा क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले बहुत रिसर्च कीजिए, अपने आप को जानने की कोशिश कीजिए कि आपके इंटरेस्ट्स क्या है, आप जीवन में क्या करना चाहते हो।
जी। जी।
आज से पाँच साल बाद, दस साल बाद आप अपने करियर में अपने आप को किस पोजीशन पे देखना चाहते हो।
जी।
जिस दिन ये चीज़ क्लियर होगी, मुझे लगता है आपके रिसर्च से आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस होंगे और हर ऑप्शन को बहुत ही रियलिस्टिकली इवैल्यूएट कीजिए कि क्या ये आपके लिए वाकई सही है। इन्फ्लुएंस में आके ना करें कि नहीं आज मुझे पेंटिंग पसंद है तो मैं पेंटिंग कर लूँगी।
बिल्कुल।
कीजिए, लेकिन उसके पीछे रिसर्च कीजिए, क्या इसमें करियर स्कोप क्या है, आप इसको किस तरह से प्रोग्रेस करना चाहते हो।
बिल्कुल।
उसके लिए सबसे अच्छी चीज़ ये होगी कि उस इंडस्ट्री में या उस फील्ड में जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे जा कर के मिलिए।
बिल्कुल अ, ब- कहीं ना कहीं हम लोग देखते हैं कि बहुत सी लड़कियों को उनकी हॉबीज़ जो रहती है उसी में उन लोग आगे जाते हैं, लेकिन उनका करियर नहीं बन पाता है, तो फिर वो बहुत डिप्रेशन में चली जाती है।
जी। जी।
तो इन उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। वाकई, और इसका कारण ये होता है क्योंकि उन्होंने पूरी रिसर्च नहीं की होती है।
अच्छा।
तो मैं चाहती हूँ कि जब आप कुछ शुरू करने वाले हो उसके पहले, जैसे कि मैंने बताया, उस फील्ड के जो एक्सपर्ट्स हैं आप उनसे मिलें, एक नहीं दो तीन लोगों से मिलें, उनकी स्टोरी सुनें। हो सकता है वो आपको अपने बारे में इतना बता दें, अपनी जर्नी के बारे में इतना बता दें कि आपको समझ में आ जाए कि क्या आप वैसा कुछ कर पाओगे, क्या आपके बस की बात है।
जी। बिल्कुल।
तो शायद एक रियलिस्टिक आपको नॉलेज मिलेगी, होप मिलेगी और फिर उसके बाद आप डिसाइड करें। और ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज मैं लड़कियों को देना चाहूँगी कि हम जो सोचते हैं कि हमारे पेरेंट्स को तो कुछ नहीं समझता क्योंकि उनका करियर 20 साल पहले ख़त्म हो चुका है या शुरू हुआ था, तो ऐसा ना सोचें।
बिल्कुल।
जो भी चीज़ें हैं अपने परिवार को कॉन्फिडेंस में ले करके करें और उनसे समझौता करें, बात करें और फिर करियर को चूज़ करें।
बिल्कुल। बिल्कुल। अ, मुझे अ, एक और सवाल पूछना है आपसे कि महिलाओं के अंदर तो बहुत ऊर्जा रहती है, फिर भी वो कहीं ना कहीं सब कुछ निभाते हुए मानसिक अ, तनाव में आ जाती है, तो वो अपना मानसिक तनाव है, जो टेंशन है, वो कैसा दूर करना चाहिए, ये बताइए आप।
देखिए, आपने एक बात तो बहुत सही कही कि महिलाओं में बहुत ऊर्जा होती है और उस ऊर्जा का यूटिलाइजेशन मैं आपको बताऊं तो वो इसलिए करती है कि वो परफेक्शन तक पहुंचना चाहती है।
बिल्कुल।
वो चाहती है कि मैं एक परफेक्ट बहू बनूं, मैं एक परफेक्ट वाइफ बनूं, मैं एक परफेक्ट माँ बनूं या एक परफेक्ट करियर में एक परफेक्ट प्रोफेशनल बनूं।
बिल्कुल।
तो सबसे पहले तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हम परफेक्शन तक नहीं पहुंच सकते। परफेक्शन क्योंकि सिर्फ एक चीज़ में एक्सेलेंस हासिल करने से नहीं होगी। जैसे आप देखते हैं ना, जीवन का एक पहिया होता है, साइकिल का पहिया है, उसमें स्पोक्स होते हैं, वैसे हमारा जीवन का पहिया होता है और उसमें से अगर एक भी स्पोक अगर डिस्टर्ब हो गया तो वो पूरा पहिया किसी काम का नहीं होता है और जिसकी वजह से स्ट्रेस आता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। टूट गया। जी। बिल्कुल।
तो हमारे जीवन के पहिए में हमारे जीवन के बहुत अलग-अलग हिस्से होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं।
बिल्कुल।
करियर हो गया, परिवार हो गया, पेरेंटहुड हो गया, फाइनेंशियल हो गया, हमारी अपनी हेल्थ हो गई। तो इन सारे स्पोक्स को मैनेज करना, मेंटेन करना, डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। और जब हमारा हमारे जीवन का एक हर पहलू अगर हेल्दी होगा तो मुझे नहीं लगता कि स्ट्रेस आएगा। और अपने आप को कंपेयर करना छोड़ दीजिए कि मेरी नेबर तो जॉब में इतना कमाती है, मैं क्यों नहीं कमाती हूँ।
बिल्कुल, ये सबसे बड़ी अ, बात है।
बहुत बड़ी बात है। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि सोसाइटी से एक जो माइंडसेट है उसको हमें हटा देना है, या हमारे जैसे लोगों के दिमाग से भी हमें माइंडसेट हटा देना है कि अगर कोई महिला काम कर रही है घर पर, यू नो सैलरी लेकर के आ रही है तो she is the empowered woman, और अगर मैं हाउसवाइफ हूँ तो मैं एम्पावर्ड नहीं हूँ। मुझे लगता है इस मिथ को हमें और हमारी जैसी महिलाओं ने हटा देना चाहिए, क्योंकि चाहे आप काम नहीं कर रही हो वो आपका चॉइस है, लेकिन आप उसके बदले जो कर रही हैं घर पे वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ा जॉब है जो कि ट्वेंटी फोर बाई सेवन का जॉब है।
बिल्कुल।
तो इस चीज़ को हटा दें।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है यही फैक्टर्स होते हैं स्ट्रेस के फैक्टर्स, तो यही होते हैं कि comparison, professional life, work life, इनको अगर हम बैलेंस कर लें तो मुझे नहीं लगता कि कोई मुश्किल आनी चाहिए।
बिल्कुल। आपने बहुत अच्छी बात कही। अ, जैसे वर्किंग वुमन के साथ जो घर पे हाउस वाइफ रहती है, बहुत अ, कुछ उन्हें करना पड़ता है। अ, यूँ कहे तो अ, ऑफिस से ज़्यादा घर की ज़िम्मेदारी बहुत बड़ी होती है। आपने बहुत अच्छा जवाब दिया। अ, मैम अ, साथ ही हम लोग आजकल देखते हैं कि महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएँ दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। लड़कियों में और ख़ासकर अ, माओ में एक डर अ, पैदा हुआ है कि मेरी बेटी अ, सुरक्षित रहेगी या नहीं रहेगी। इस सिचुएशन में लड़कियों ने अ, या यूँ कहो अ, माओ ने खुद के अंदर कैसी अ, हिम्मत पैदा करनी चाहिए, इस बारे में बताइए।
देखिए, वर्ल्ड इज़ गेटिंग प्रोग्रेसिव, हर तरफ प्रोग्रेस हो रहा है, लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो ऐसे समय सिर्फ डर के चलते हमारी घर की लड़कियों को रोक के रखना या उन्हें आगे नहीं बढ़ने देना, ये थोड़ा गलत होगा, उनके ऊपर ज़्यादती होगी।
बिल्कुल।
लेकिन बाकी अब जो अत्याचारों की बात कर रही हैं वो सही है, जैसे इनसिक्योरिटी है, काफ़ी इनसिक्योरिटी है, महिलाएँ बिल्कुल रात में आजकल अकेले घूम रही हैं तो दिक्कतें हैं, और वो काफ़ी जेन्युइन सी परेशानी है।
बिल्कुल।
तो मुझे ऐसा लगता है कि अपने घर की बेटियों से बात करें, जितना आप खुल के बात करेंगे उतना वो अपने बारे में आपको बताएंगे।
बिल्कुल।
उनकी आकांक्षाओं को, उनकी महत्वाकांक्षाओं को आप अपना मानें, क्योंकि नो डाउट आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनका ध्यान रखना है, पर एट द सेम टाइम उनकी महत्वाकांक्षाओं में उनका साथ देना भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आपके अलावा उनका और कोई नहीं है।
बिल्कुल।
और जब आप उनके हो जाओगे तो उन्हें किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जी।
और बाकी जो डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है, हम आज ही बात कर रहे थे कि डोमेस्टिक वायलेंस आज भी ख़त्म नहीं हुआ है, सिर्फ उसका तरीका बदल गया है।
बिल्कुल।
लोग पहले मारपीट करते थे और हमें पता चल जाता था कि जो घर में महिला है वो विक्टिम बन चुकी है इस चीज़ की। तो अब लेकिन वो चीज़ें बदल गई हैं। आजकल लोग बिल्कुल फिज़िकली नहीं मारते हैं, लेकिन बातों से मारते हैं। तो जब आपकी बेटी आपको घर पे आके बोले कि मुझे तकलीफ़ है, लोग मुझे बोल के परेशान कर रहे हैं, तो उसे अनसुना ना करें, उनसे बात करें, उन्हें समझें कि उनकी क्या दिक्कतें हैं और उनका सपोर्ट सिस्टम बन के खड़े होइए।
बातों से, सही कहा।
सिर्फ समाज क्या कहेगा इस नाम पे उन्हें अकेला अपना सफ़र तय करने के लिए ना छोड़ दें।
बिल्कुल अ, आपने बहुत अच्छी बात कही। अ, हम हमेशा देखते हैं कि अ, घर पे अ, वो ठीक से बता नहीं पाती और डिप्रेशन का शिकार हो जाती है और कुछ ना कुछ गलत हो जाता है।
जी। जी।
तो ये सब संभलना चाहिए। सभी माँओं ने अ, अपनी बेटियों को अ, अच्छी तरह सीख देनी चाहिए, उनके मन में क्या चल रहा है स्पेशली ये जानना चाहिए।
जी।
अ, बहुत अच्छा बताया मैम आपने। अ, साथ ही हम लोग देखते हैं कि आज भी अ, मतलब आज लड़कियाँ लड़कों से लड़कों के कंधे से कंधा मिलाकर चल रही है।
जी।
हर क्षेत्र में लड़कियाँ आगे है, फिर भी कहीं ना कहीं उन्हें कम आंका जाता है। तो अ, और उन्हें कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। तो अ, इस पर आपकी क्या राय है मैम? ये ये सोच जो है ये कब बदलेगी?
ये सोच तब बदलेगी जब हम महिलाएँ चाहेंगे कि ये सोच बदले। देखिए बहुत कॉमन सी चीज़ें देखती हूँ मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में दो महिलाएँ हैं या कम महिलाएँ होती हैं आजकल।
बिल्कुल।
देखिए जेंडर रेशियो वाकई बहुत कम है। तो ऐसे समय हम महिलाओं में आपस में कंपटीशन हो जाती है। हम चाहते हैं कि किसी और को हम नीचे लेकर के आगे जाएँ ताकि हम ऊपर जाएँ। और ये रियल सिचुएशन है, काफ़ी जगह है, भले ही बदल रही हैं धीरे धीरे जो कि बहुत अच्छी बात है, बट मैं चाहती हूँ कि ये और बदले।
बिल्कुल।
हम चाहते हैं कि महिलाओं के लिए हम एक सपोर्ट सिस्टम बन के खड़े रहें।
जी।
एक महिला दूसरे महिला के लिए, एक माँ अपनी बेटी के लिए, एक सास अपनी बहू के लिए और एक बहू अपने सास के लिए।
बिल्कुल।
क्यों नहीं एक सपोर्ट सिस्टम बन के खड़े हो सकते हैं? और ट्रू एम्पावरमेंट जो हम बोलते हैं ये तभी आएगा जब हम एक दूसरे के लिए खड़े रहेंगे, जब हम एक दूसरे के सफ़र में उनके हमराही बन के उनका साथ देंगे और बस अपने आप को बिल्कुल उस प्रोसेस में झोंक दें।
बिल्कुल। बिल्कुल अ, अभी तो मैम आप देख ही रहे हैं कि corona काल चल रहा है और इस सिचुएशन में अधिकतर महिलाएँ तनाव से गुजरी है और ये स्थिति आज भी बरकरार है। तो ये सब चीज़ें अ, इस चीज़ इनसे महिलाओं को काफ़ी स्ट्रेस होता है, तो ये सब अ, कैसे संभलना चाहिए महिलाओं ने?
जी हाँ, आपने बहुत सही कहा है। corona का जो काल रहा है वो सबके लिए ही बहुत दुखदाई रहा है और इसमें महिलाओं ने काफ़ी अलग अलग तरह के स्ट्रेस से डील किया है।
बिल्कुल।
फाइनेंशियल स्ट्रेस, क्योंकि अंत में महिलाएँ घर परिवार संभालती हैं, जो भी फाइनेंसेस हैं उसमें, और ये बहुत बड़ा चैलेंज रहा है।
बिल्कुल।
एट द सेम टाइम दूसरा चैलेंज, जहाँ एक तरफ लोग खुश हो रहे थे कि पूरा परिवार दो महीने एक साथ एक घर में था और पूरा समय एक दूसरे के साथ बिता रहे थे, वहीं कुछ लोग हैं, कुछ महिलाएँ हैं जो डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार हुई हैं। करीब 500 केसेस सिर्फ nagpur में दर्ज हुई हैं डोमेस्टिक वायलेंस की।
बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि हमें एक दूसरे के साथ रहने की इतनी आदत ही नहीं थी।
बिल्कुल।
और तो दुखद उसमें ये हुआ है कि काफ़ी सारी अनचाही चीज़ें भी हुई हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अपने ऊपर जब हम फोकस करते हैं, जब खुद हम बेहतर बनने की प्रयास में रहते हैं, चाहे वो हेल्थ वाइज हो, चाहे मेंटली हो, चाहे कोई एक स्किल हम डेवलप करने की कोशिश करें, तो उससे अच्छा स्ट्रेस कोई नहीं हो सकता। मैं चाहती हूँ महिलाएँ जितनी इंडिपेंडेंट और हो सकती हैं फिनेंशियली या इमोशनली, अपने आप को और स्ट्रॉन्ग बनाएं ताकि दोबारा कभी ऐसा कोई पैंडेमिक हमें जूझना पड़ जाए ऐसे पैंडेमिक के साथ, तो हम बिल्कुल तैयार हों, एकजुट हों।
बिल्कुल।
और देखिए ऐसे समय में मैं बताती हूँ कि परिवार ही काम आता है और हमने जो रिश्ते बनाए हैं वो ही काम आते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल अ, बहुत अच्छी जानकारी दी मैम आपने। साथ ही जाते-जाते इस स्पेशल डे पर महिलाओं को क्या संदेश देना चाहेंगी आप?
अ, मैं एक ही संदेश देना चाहूँगी कि हमारे पास पंख हैं और उन पंखों को बस उड़ान देने की ज़रूरत है। हमारे अपने अंदर बहुत सारी काबिलियत है, बहुत चाह है जिसके बारे में शायद हमें ही पता नहीं है, उसे ढूंढो और हर चीज़ को अचीव करने की कोशिश करो। क्योंकि माया एंजेलो का एक कोट है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है और वो ये है कि life is not just to survive but to thrive and to do so with some passion, some compassion and style. So create your own style, be yourself, खुद रहें, एक दूसरे को सपोर्ट करें और चाहिए आप अपने लिए जो करना चाहते हैं चाहें, उसमें कोई बुराई नहीं है।
बिल्कुल।
हर चीज़ को समझ के करें and wish you all the very best and happy women's day.
बहुत-बहुत धन्यवाद मैम। अ, मुझे और कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है कि अ, मैम ने बहुत अच्छे से बताया कि आप भी अपनी बेटियों को पंख दें, उन्हें आगे बढ़ाएं, उन्हें क्या करना चाहिए उनकी मन की बात जाने। आपकी बेटी हो या ना हो, आप दूसरों की बेटियों को आगे बढ़ाएं, उनमें ऊर्जा बनाए रखें, उनमें नई उम्मीद पैदा करें और उन्हें सक्षम रहने की सीख दें। मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है। सिर्फ पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। तो हौसला रखिए, आगे बढ़िए। महिला दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। इसी के साथ एकता का नमस्कार।
Audio Jungle.